போட்டு இருநூறு கோடி ரூபாய் பொருளை தூக்கிட்டு போயிருக்கான்னா அப்புறம் என்ன சட்டம் ஒழுங்கு பண்ணாங்கட்டியே.
It's never catchy go.
சம்பவத்தை பார்த்தா Japan ஓட வேலையாக தான் இருக்கும் போல இருக்கு.
கொள்ளையடிச்ச கையோட எ- Japan ரேஞ்சே வேற. ஃபுல்லா பொண்ணுங்க, கோல்டு, பணம்.
குண்டு போட்டாலும் இந்த Japan ஆளு.
हेलो दोस्तों, तो रिलीज़ होने जा रही है तमिल की एक और ज़बरदस्त और धमाकेदार फिल्म जिसका नाम है Japan. ये एक एक्शन और एडवेंचर से भरपूर फिल्म होने वाली है और साथ ही साथ दोस्तों ये एक क्राइम और कॉमेडी से भरपूर फिल्म भी होने वाली है। आप लोगों को दोस्तों इस फिल्म में एक दिलचस्प कहानी देखने को मिलेगी। तो दोस्तों बात करते हैं इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की। इस फिल्म में हीरो का नाम Japan होता है, जो कि इस फिल्म में क्रिमिनल बनाया गया होता है और Japan यानी हीरो के पीछे पूरी इंडिया की पुलिस और बहुत से माफिया पड़े होते हैं और हीरो को पकड़ने के लिए वो लोग हर मुमकिन कोशिश कर रहे होते हैं। लेकिन जितना वो हीरो को यानी Japan को पकड़ने की कोशिश करते हैं, हीरो उनके हाथों से उनको उलझा कर वहाँ से भाग निकलता है। पुलिस हीरो को पकड़ने के लिए मुख्तलिफ इनाम और हीरो के लिए जाल बिछाती है, लेकिन फिर भी Japan को पकड़ने में नाकाम रहती हैं। सोना यानी गोल्ड और पैसा Japan की कमज़ोरी होता है और वो इसकी चोरी का काम करता होता है। इस फिल्म में हीरो एक बहुत बड़ी चोरी करता है और शहर के सेंटर में एक जगह एक घर में एक बहुत बड़ा दीवार में सुराख करता है और उसके ज़रिए चोरी करता है और करोड़ों की चोरी करता है और उसका माल चुरा लेता है। सब लोग हैरान होते हैं क्योंकि किसी को भी ना तो इस चोरी की और ना ही इस बड़े सुराख की खबर मिलती है और पूरा पुलिस डिपार्टमेंट हीरो को ढूंढने में लग जाता है, यानी कि Japan को ढूंढने में लग जाता है और हर बार Japan पुलिस के हाथ आते आते निकल जाता है और कोई भी Japan को हाथ नहीं लगा पाता। इस फिल्म में मशहूर एक्टर जिन्होंने Japan का रोल अदा किया है उनका नाम Karthi है, जिसकी शोहरत और ज़बरदस्त acting से कौन वाकिफ़ नहीं है। और इस फिल्म में हीरो के तौर पर आपको बहुत ही नहायत खूबसूरत अदाकारा Anu Emmanuel देखने को नजर आएंगी। इसके अलावा और भी बहुत से मशहूर अदाकार इस फिल्म का हिस्सा हैं, जिसमें सुनील भी शामिल हैं, जिसकी शोहरत के चर्चे भी कुछ कम नहीं हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं इस फिल्म के बजट की। तो दोस्तों तो दोस्तों इस फिल्म को 50 करोड़ के बड़े बजट से तैयार किया गया है, जो कि एक बहुत बड़ा बजट है। और साथ ही साथ आप लोगों को इस फिल्म की रिलीज़ डेट के बारे में भी बताते चलें तो ये फिल्म दोस्तों आप लोगों को 21 नवंबर 2023 को इंडिया के तमाम बड़े सिनेमाघरों में देखने को मिलेगी और ये फिल्म हमें बहुत जल्द डबिंग में भी देखने को मिल जाएगी। इस फिल्म की कहानी की एक खास बात यह भी है कि इस फिल्म की कहानी में सस्पेंस बहुत ज़्यादा रखा गया है, जो कि इसके देखने वालों को हरगिज़ बोर नहीं होने देगी। तो दोस्तों अब इस फिल्म को देखने के लिए आप कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो में एक नई फिल्म की अपडेट के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।